नमस्कार दोस्तों, NK Monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आचारे चाड़क ने अपनी नीतियों में पुरुषों के लिए कुछ खास बातों का उल्लेक किया है उनके मुताबिक गलती से भी पुरुषों को बो काम नहीं करने चाहिए इन्हें जानने के बाबजूद अगर कोई लड़का या पुरुष ऐसे काम करता है तो उसकी जिन्दगी में उसका पतन शुरू हो जाता है जी हाँ दोस्तों, पुरुषों को आचारे चाड़क के अनुसार ये काम नहीं करने चाहिए बरना उसके अन्जाम ठीक नहीं होते दोस्तों काउटिल्ले, विश्णू गुप्त और वातसयायन के नाम से प्रसिद आचारे चाड़क के का जीवन ना केबल तमाम तरह के रहस्यों से भरा पड़ा है बलकि उनकी नीतियों की देश ही नहीं, विदेशों में भी खूप चड़चा है माना जाता है कि अगर एक इनसान जीवन में सुखी और खुश रहना चाहता है तो उसे आचारे चाड़क के की नीतियों को अपनी नीजी जीवन में अपनाना चाहिए दोस्तों देश के मशूर आर्थशास्त्री आचारे चाड़क ने अपनी बुद्धी के बल पर पूरी दुनिया में अपने ग्यान का डंका बजाया है मानब जीवन से जुड़ी कई एहम बातों का उन्होंने अपनी नीतियों में जिक्र किया है जिनका अनुशरण करने से पुरुशी नहीं महिला का जीवन भी सुखी ब्यतित हो सकता है राजनीती और कूटनीती के महान ग्याता चाड़क ने महिलाओं के साथ साथ पुरुशों के लिए कई ऐसी बातें कहीं हैं जो उनके निजी जीवन में उत्थान और प्रगती का शांदार कारण बन सकती है आचारे चाड़क ने अपनी नीतियों में पुरुशों के कुछ खास बातों का उल्लेक किया है जिनके मुताबिक गलती से भी पुरुशों को वो काम नहीं करने चाहिए तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे दोस्तों करपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे इसलिए लाइक जरूर करें तो चलिये जानते हैं उन बातों के बारे में नमबर एक भोजन करती महिलाओं को ना देखें दोस्तों वैसे तो आज कल चाल चलन बदलने के साथ ही महिलाएं भी पुरुशों के बराबर ही बैट कर खाना खाने लगी है लेकिन आचारे चारके के गरंथ में इसके बारे में जिक्र किया गया है वो आपको जरूर जानना चाहिए आचारे चारके कहते हैं किसी भी पुरुष को भोजन करती महिला की तरफ नहीं देखना चाहिए ये शिष्टा चार के खिलाफ होता है और भोजन करती महिला भी आसहज हो जाती है और ठीक से खा भी नहीं पाती दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि अगर कोई महिला या लड़की अपने कपड़े ठीक कर रही है तो उसकी तरफ पुरुषों की नजरें जरूर जाती है चारके के नीती शास्त्र में इसे अपराध की तरह माना गया है चारक के कहते हैं अपने कपड़े ठीक कर रही महिलाओं की तरफ पुरुषों को गल्ती से भी नहीं देखना चाहिए तो पुरुष एक टक उन्हें देखने लगते हैं पुरुषों को ये नहीं करना चाहिए खास कर काजल लगाती महिलाओं को पुरुषों को नहीं देखना चाहिए इतना ही नहीं खुद की या फिर बच्चे की तेल मालिश करती महिलाओं को पुरुषों को देखना उचित नहीं माना गया दोस्तों आचारे चाड़के की नीतियों में बताई गई इन बातों का अनुशरर करने से पुरुषों को समाज में बहुत मान सम्मान मिलता है दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई और थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो